हेलो friends, welcome back to my channel candies kitchen. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँ बहुत ही टेस्टी फीके gulab jamun ki sabji. ये जो सब्जी है राजस्थानी शादी में तो बहुत ही ज़्यादा बनाई जाती है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए बिना देरी के इसको बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने ले लिए दो हरी मिर्च अच्छे से कट कर लिए, साथ में एक बड़े प्याज को भी अच्छे से कट कर लिया। इसके बाद लेंगे मिक्सी का जार, इसके अंदर डालेंगे कटे हुए प्याज, साथ में डालेंगे हमारी कटी हुई हरी मिर्च। इसके बाद इसमें डालेंगे 10 से 15 लहसुन की कलियाँ और साथ इसमें डालेंगे थोड़े से काजू। तो मैंने 9 से 10 काजू को अच्छे से पानी से वॉश करके इसके अंदर डाल दिया मिक्सी के अंदर। साथ इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और मिक्सी के अंदर इसको अच्छे से पीस लेंगे और एक बारीक पेस्ट बनाकर तैयार कर लेते हैं। और साथ ही मैंने लिए हैं 15 से 20 छोटे वाले gulab jamun. जो मीठे gulab jamun बनने से पहले जो फीके बनाए जाते हैं वही gulab jamun मैंने लिए हैं और इसको एक बड़े बर्तन के अंदर डाल देते हैं। इसके बाद इन gulab jamun को दूध के अंदर 5 से 10 मिनट भिगो देंगे ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो दूध को मैंने हल्का सा गर्म कर लिया है ताकि ये दूध में अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो 5 से 10 मिनट इसको ऐसे ही ढककर रख देते हैं। और गैस पर मैंने रखी है कढ़ाई, इसके अंदर डालेंगे 2 चम्मच ऑयल। जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए तो इसके अंदर डालेंगे हाफ चम्मच जीरा। साथ इसमें डालेंगे 2 सूखी लाल मिर्च अच्छे से तोड़ के मैंने इसको अंदर डाल दी है। और इसमें डालेंगे एक तेज पत्ता। साथ इसमें डालेंगे जो हमने मिक्सी के अंदर प्याज, लहसुन, हरी मिर्ची का जो पेस्ट बनाया था ना, वही पेस्ट इस कढ़ाई के अंदर डाल देंगे और इन मसालों को मीडियम आंच पर अच्छे से पका लेंगे। तो इन मसालों को पकाने में बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करें, क्योंकि जब ये अच्छे से नहीं पकेंगे तो सब्ज़ी हमारी बिल्कुल भी बढ़िया नहीं बनेगी। तो इन मसालों को मैंने अच्छे से पकाया। साथ ही जो मिक्सी के अंदर जो बैटर रह गया था वो भी मैंने पानी डालकर इस कढ़ाई के अंदर डाल दिया और अच्छे से पका लेंगे। जब तक हमारे प्याज वगैरह अच्छे से भून रहे हैं तब तक मैंने एक बाउल के अंदर लिया है दही, ताज़ा दही ली है और इसमें डालेंगे टेस्ट के हिसाब से नमक, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर ताकि कलर सब्जी का बढ़िया सा आए। साथ इसमें डालेंगे वन एंड फोर चम्मच हल्दी पाउडर, हाफ चम्मच धनिया पाउडर। साथ इसमें डालेंगे ड्राई मेथी और साथ में इसमें डालेंगे सूखा पुदीना। ये जो सूखा पुदीना ड्राई मेथी का जो फ्लेवर हो ना वो सब्जी में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आता है। और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक अच्छा सा जो बैटर होता है ना वो बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो इस तरह अच्छे से सारे मसालों को दही के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आप देख सकते हो मैंने सारे मसालों को अच्छे से इस तरह दही के अंदर मिक्स कर लिया। इधर जो हमारे कढ़ाई के अंदर जो प्याज वगैरह जो पेस्ट था वो भी अच्छे से पक चुका है। अब हम इसके अंदर डालेंगे जो हमारा दही का मसाला है वो इस तरह कढ़ाई के अंदर डाल देंगे।
साथ ही थोड़ा सा कटोरे के अंदर बैठ जो दही रह गया था, इसके अंदर मैंने थोड़ा सा पानी डालकर वो भी कढ़ाई के अंदर डाल दिया और लगातार चम्मच से चलाते हुए अच्छे से पका लेंगे। चम्मच से चलाते रहेंगे, नहीं तो ये जो दही है वो फट जाता है। तो पाँच से दस मिनट हो चुका है और जो हमारे सारे मसाले हैं वो अच्छे से पक चुका है और ऑयल भी इस तरह ऊपर आ गया है। तो आप देख सकते हो सारे मसाले कितने अच्छे से पक चुके हैं और इन मसालों को एक दो मिनट और अच्छे से पका लेंगे ताकि मसाले कच्चे ना रहें। इसके बाद इसमें मैंने डाला थोड़ा सा गरम मसाला और अच्छे से इस तरह मिक्स कर लेंगे। तो इसमें मैंने ज़्यादा जो गरम मसाला का यूज़ नहीं किया, बस थोड़ा सा गरम मसाला का यूज़ किया है और इस तरह अच्छे से सारे मसालों को मैंने पका लिया है। इसके बाद इसमें डालेंगे नारियल का बुरादा, जिससे जो सब्ज़ी का जो टेस्ट है ना, वो बहुत ही बढ़िया आता है। मैंने एक चम्मच इसमें डाला है और इस तरह अच्छे से इन मसालों के साथ और अच्छे से पका लेंगे। इसके बाद जो हमने दूध के अंदर जो फीके वाले gulab jamun भिगो के रखे थे, वो दूध समेत कढ़ाई के अंदर डाल देंगे और इन gulab jamun को चार से पाँच मिनट डालने के बाद और अच्छे से इनको पका लेंगे। तो इस तरह मैंने चार से पाँच मिनट इस सब्ज़ी को और अच्छे से पका लिया है और इस तरह हमारी जो टेस्टी सब्ज़ी है वो बनकर तैयार हो चुकी है। इसके अंदर डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इस तरह हमारी जो सब्ज़ी है वो बनकर तैयार हो चुकी है। आपको मेरे फीके gulab jamun ki sabji कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। तो ये लीजिए जो हमारे फीके वाले gulab jamun की जो सब्ज़ी है बनकर तैयार हो चुकी है। इसको मैंने एक बाउल के अंदर इस तरह सर्व कर लिया। ये जो सब्ज़ी है राजस्थानी शादी में तो बहुत ही ज़्यादा बनाई जाती है, खाने में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगती है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। साथ ही वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो मिलता है एक नई रेसिपी के साथ।